जब अमृतपाल जीत चुके हैं और काफ़ी अच्छे मार्जिन से जीते हैं, जनता जनार्दन ने उन्हें विजयी बनाया है, ऐसे में कानून क्या कहता है, कब तक वो सलाखों के पीछे रहेंगे? उनके ऊपर एनएसए भी लगा हुआ है, किस तरीके से आप देखते हैं?
देखिए, इसमें जो सरकार बनती है वो सरकार भी जनता के मैंडेट से बनती है। सो जब अब मैंडेट आ गया भाई amritpal singh की हमायत में, तो कोई सरकार ये हिम्मत नहीं कर सकती कि उनको एनएसए में डिटेन करती रहेगी, उसी तरह जो डिटेंशन है वो चलती रहेगी। तो ये तो रिवोक करनी पड़ेगी, हर हालत में रिवोक करनी पड़ेगी। कानून कुछ कहता हो ना कहता हो, मगर जनता का मैंडेट है जो है, ये सबसे बड़ी बात है कि डेमोक्रेसी में। यही बात सुप्रीम कोर्ट ने कही है कि डेमोक्रेसी में लोगों का मैंडेट सबसे बड़ा होता है। सो जब मैंडेट जो है वो कंप्लीट मैंडेट आ गया, जमानतें जब्त हो गई सभी जो, जो उनके, अ, जो विरोधी थे, जो उनके राइवल्स थे, तो ऐसी सूरत हाल में उनको रिहा करना लाजमी है और हर हालत में वो जो डिटेंशन रिवोक होके वो रिलीज होंगे।
हमारी जनता जानना चाहती है कि जिन्होंने उन्हें वोट दिया, और वही जनता जानना चाहती है कि क्या अमृतपाल अब सलाखों के बाहर आ पाएंगे और कब तक आ पाएंगे, इसमें कितने दाव पेच हैं जो रुकावटें पैदा करती हैं, उनको बाहर आने से रोकती हैं।
मैं समझता हूँ कि कोई दाव पेच नहीं है, कोई रुकावट नहीं है। ये भगवंत मान की जो सरकार थी इसीलिए बुरी तरह से पराजित हुई है पंजाब में कि उन्होंने भाई amritpal singh को नजायज गिरफ्तार कर लिया और जनता ने उस गिरफ्तारी के खिलाफ फतवा दे दिया, क्योंकि भगवंत मान सरकार ने ये बहाना लगाया था, ये प्रिटेक्स्ट किया था कि इनके जो भाषण हैं उससे हिंदू सिखों के बीच में जो है वो दरार पड़ती है। इनफैक्ट ये बिल्कुल झूठी बात थी। भाई amritpal singh ने किसी धर्म के खिलाफ कोई बात नहीं कही, ना कोई ऐसी बात है जिससे इनमें आपस में कोई दरार पड़ती हो। तो ऐसी सूरत हाल में जिसमें इनको गिरफ्तार किया गया, अब तो वजह नहीं रहती कि मैंडेट के बाद ये मैंडेट भाई amritpal singh की हमायत में तो आया है, तो उसके साथ प-, सारे पंजाब में भगवंत मान की सरकार के खिलाफ भी मैंडेट आया है। तो ऐसी सूरत में भगवंत मान की सरकार के पास कोई ऐसी वजह नहीं है कि वो डिटेंशन को रिवोक ना करे। दूसरी बात कि डिब्रूगढ़ में भाई amritpal singh को इसलिए भेजा गया था क्योंकि जो ये भाजपा की सरकार है सेंटर में, वो सरकार इसके साथ मिली हुई थी आम पार्टी के साथ। आम पार्टी उनके साथ मिली थी, ये उनके साथ मिले थे, क्योंकि असम में जो है वो बीजेपी गवर्नमेंट है तो उसने कंसेंट किया कि हमारी जेल में भेज दो। तो जो भाजपा है वो भी लगभग सत्ता में फिर आ गई है वापस। तो ऐसी सूरत हाल में ये देखा जाएगा कि कौन सी पार्टी जो है पहले एक्ट करती है, ये आम पार्टी करती है या भाजपा सरकार करती है। तो ये तो दोनों में रेस होगी कि ये करते हैं कि वो करते हैं। जो पार्टी पहले एक्ट करेगी इस डिटेंशन को रिवोक करने के लिए, क्योंकि यदि भाजपा रिवोक सीधे तौर पर नहीं कर सकती, मगर वो कह सकती है कि हम डिब्रूगढ़ जेल में नहीं रखेंगे, तो कोई भी जो स्टेट है उसकी हुकूमत इनको डिब्रूगढ़ किसी भी जेल में रखने के लिए तैयार नहीं होगी, तो पंजाब में वापस लाना पड़ेगा। तो पंजाब में ये भगवंत मान सरकार की हिम्मत नहीं है, उसमें इतना साहस नहीं है कि वो पंजाब की किसी भी जेल में भाई amritpal singh को तब्दील करके जो है डिटेंशन उसको निरंतर जारी रख सके। सो ऐसी सूरत हाल में जो है ये तो पहल है कि किसने करनी है। मेरे ख्याल से आप की जो सरकार है, भगवंत मान सरकार है, वो ये कोशिश करेगी कि हम भाजपा से नंबर ले जाएं और इनकी जो डिटेंशन है उसको पहले ही रिवोक कर दें। मेरा ख्याल है कि कुछ दिनों की बात है, डिटेंशन रिवोक होने के नज़दीक है।
मगर जो उनके ऊपर एनएसए लगा हुआ है उसका क्या होगा?
एनएसए को रिवोक करना ना, वो तो सिर्फ भगवंत मान सरकार के परव्यू में है, उसके अधिकार क्षेत्र में है कि भगवंत मान एक मिनट में एनएसए को रिवोक कर सकते हैं। वो तो जो डिप्टी कमिश्नर अमृतसर है उसकी सेटिस्फेक्शन पर जो था ये नेशनल सिक्योरिटी एक्ट जो सो लगा था, जो डिप्टी कमिश्नर अमृतसर है वो जो है भगवंत मान सरकार के मतहत है, तो वो कह देंगे तो लिख कर देगा ये भाई मैं सेटिस्फाई हूँ, अब ये एनएसए जो है ये निरंतर जारी नहीं रहना चाहिए, इसको रिवोक किया जाए, जो तो एक लाइन लिखनी है, उसमें कोई वजूहात देने की आवश्यकता नहीं होती कि कोई उसमें ये भी लिखा जाए ये भी लिखा जाए, ये तो एक लाइन में है, उसको चीफ मिनिस्टर जो है अप्रूव कर देगा और जो डिटेंशन है रिवोक हो जाएगी।
आप डिब्रूगढ़ जा रहे हैं कल और क्या हो?
हाँ, मैं कल तो डिब्रूगढ़ जा रहा हूँ। मेरी जो मीटिंग है भाई amritpal singh khalsa के साथ वो पहले से ही निश्चित थी। तो पिछली दफ़ा मैं उनको 18 मई को मिला था। 18 मई को ही हमारी जो मुलाकात थी वो पाँच की फिक्स हो गई थी और उसके बाद मैंने परमिशन ले ली थी। तो उसी सिलसिले में आज मैं दिल्ली में रुका हूँ। कल तो छः बजकर तीस मिनट पर मेरी फ़्लाइट है।
तो गुड न्यूज़ तो मिल चुकी होगी अमृतपाल जी को, कि क्या रिएक्शन है उनका?
हाँ जी, हाँ हाँ हाँ, गुड न्यूज़ नहीं, रिएक्शन का तो नहीं मालूम है क्योंकि अभी टेलीफोन सर्विस जो है वो रिस्टोर नहीं की गई है, शायद कल तो हो जाए या परसों तो हो जाए, क्योंकि इलेक्शन कमीशन जो था आसाम का उसने ये बंद कर दी थी टिल इलेक्शन Results। तो इलेक्शन Results सारे देश में हो गए हैं, तो शायद कल तो रिस्टोर हो जाए। पर उनको मालूम है, मालूम इसलिए है कि टेलीविज़न की सहूलत मिली हुई है और टेलीविज़न में ये खबर तो आती हो आती है, तो हम ये प्रज्यूम कर सकते हैं कि उनको इसके बारे में नॉलेज है और इसके बारे में मालूम है।
तो हम अपनी जनता जनार्दन को ये बता दें आपके माध्यम से, अपने कैमरे के माध्यम से, अपने चैनल के माध्यम से कि अमृतपाल जल्द ही सलाखों से बाहर आ सकते हैं। उन्हें वोट दिया और वही जनता ये जानना चाहती है कि क्या अमृतपाल अब सलाखों के बाहर आ पाएंगे और कब तक आ पाएंगे, इसमें कितने दाव पेच हैं जो रुकावटें पैदा करती हैं, उनको बाहर आने से रोकती हैं।
मैं समझता हूँ कि कोई दाव पेच नहीं है, कोई रुकावट नहीं है। ये भगवंत मान की जो सरकार थी इसीलिए बुरी तरह से पराजित हुई है पंजाब में कि उन्होंने भाई amritpal singh को नजायज़ गिरफ्तार कर लिया और जनता ने उस गिरफ्तारी के खिलाफ फतवा दे दिया। क्योंकि भगवंत मान सरकार ने ये बहाना लगाया था, ये प्रिटेक्स्ट किया था कि इनके जो भाषण हैं उससे हिंदू सिखों के बीच में जो है वो दरार पड़ती है। इनफैक्ट ये बिल्कुल झूठी बात थी। भाई amritpal singh ने किसी धर्म के खिलाफ कोई बात नहीं कही, ना कोई ऐसी बात है जिससे इनमें आपस में कोई दरार पड़ती हो। तो ऐसी सूरत हाल में जिसमें इनको गिरफ्तार किया गया, अब तो वजह नहीं रहती कि मैंडेट के बाद ये मैंडेट भाई amritpal singh की हिमायत में तो आया है, तो उसके साथ प-, सारे पंजाब में भगवंत मान की सरकार के खिलाफ भी मैंडेट आया है। तो ऐसी सूरत में भगवंत मान की सरकार के पास कोई ऐसी वजह नहीं है कि वो डिटेंशन को रिवोक ना करे। दूसरी बात कि डिब्रूगढ़ में भाई amritpal singh को इसलिए भेजा गया था क्योंकि जो ये भाजपा की सरकार है सेंटर में, वो सरकार इसके साथ मिली हुई थी आम पार्टी के साथ। आम पार्टी उनके साथ मिली थी, ये उनके साथ मिले थे। क्योंकि असम में जो है वो बीजेपी गवर्नमेंट है, तो उसने कंसेंट किया कि हमारी जेल में भेज दो। तो जो भाजपा है वो भी लगभग सत्ता में फिर आ गई है वापस। तो ऐसी सूरत हाल में ये देखा जाएगा कि कौन सी पार्टी जो है पहले एक्ट करती है, ये आम पार्टी करती है या भाजपा सरकार करती है। तो ये तो दोनों में रेस होगी कि ये करते हैं कि वो करते हैं। जो पार्टी पहले एक्ट करेगी इस डिटेंशन को रिवोक करने के लिए, क्योंकि यदि भाजपा रिवोक सीधे तौर पर नहीं कर सकती, मगर वो कह सकती है कि हम डिब्रूगढ़ जेल में नहीं रखेंगे, तो कोई भी जो स्टेट है उसकी हुकूमत इनको डिब्रूगढ़ किसी भी जेल में रखने के लिए तैयार नहीं होगी, तो पंजाब में वापस लाना पड़ेगा। तो पंजाब में ये भगवंत मान सरकार की हिम्मत नहीं है, उसमें इतना साहस नहीं है कि वो पंजाब की किसी भी जेल में भाई amritpal singh को तब्दील करके ड-, जो है डिटेंशन उसको निरंतर जारी रख सके। सो ऐसी सूरत हाल में जो है ये तो पहल है कि किसने करनी है। मेरे ख्याल से आप की जो सरकार है, भगवंत मान सरकार है, वो ये कोशिश करेगी कि हम भाजपा से नंबर ले जाएं और इनकी जो डिटेंशन है उसको पहले ही रिपोर्ट कर दें। मेरा ख्याल है कि कुछ दिनों की बात है, डिटेंशन रिपोर्ट होने के नज़दीक है।
मगर जो उनके ऊपर एनएसए लगा हुआ है उसका क्या होगा?
एनएसए तो रिवोक करना ना, वो तो सिर्फ भगवंत मान सरकार के प्रव्यू में है, उसके अधिकार क्षेत्र में है कि भगवंत मान एक मिनट में एनएसए को रिवोक कर सकते हैं। वो तो जो डिप्टी कमिश्नर अमृतसर है उसकी सेटिस्फेक्शन पर जो था ये नेशनल सिक्योरिटी एक्ट जो सो लगा था, जो डिप्टी कमिश्नर अमृतसर है वो जो है भगवंत मा-, मान सरकार के मतहत है, तो वो कह देंगे तो लिख कर देगा ये भाई मैं सेटिस्फाई हूँ, अब ये एनएसए जो है ये, ये निरंतर जारी नहीं रहना चाहिए, इसको रिवोक किया जाए। जो तो एक लाइन लिखनी है, उसमें कोई वजूहात देने की आवश्यकता नहीं होती कि कोई, अ, उसमें ये भी लिखा जाए ये भी लिखा जाए, ये तो एक लाइन में है, उसको चीफ मिनिस्टर जो है अप्रूव कर देगा और जो डिटेंशन है रिवोक हो जाएगी।
आप डिब्रूगढ़ जा रहे हैं कल और क्या
हाँ, मैं कल तो डिब्रूगढ़ जा रहा हूँ। मेरी जो मीटिंग है भाई amritpal singh khalsa के साथ वो पहले से ही निश्चित थी। तो पिछली दफ़ा मैं उनको 18 मई को मिला था। 18 मई को ही हमारी जो मुलाकात थी वो 5 की फिक्स हो गई थी और उसके बाद मैंने परमिशन ले ली थी। तो उसी सिलसिले में आज मैं दिल्ली में रुका हूँ। कल तो छः बजकर तीस मिनट पर मेरी फ़्लाइट है।
गुड न्यूज़ तो मिल चुकी होगी अमृतपाल जी को, कि क्या रिएक्शन है उनका?
हाँ जी, हाँ हाँ हाँ, गुड न्यूज़ नहीं, रिएक्शन का तो नहीं मालूम है क्योंकि अभी टेलीफोन सर्विस जो है वो रिस्टोर नहीं की गई है, शायद कल तो हो जाए या परसों तो हो जाए, क्योंकि इलेक्शन कमीशन जो था आसाम का उसने ये बंद कर दी थी टिल इलेक्शन Results। तो इलेक्शन Results सारे देश में हो गए हैं तो शायद कल तो रिस्टोर हो जाए, पर उनको मालूम है, मालूम इसलिए है कि टेलीविज़न की सहूलत मिली हुई है और टेलीविज़न में ये खबर तो आती हो आती है, तो हम ये प्रज्यूम कर सकते हैं कि उनको इसके बारे में नॉलेज है और इसके बारे में मालूम है।
तो हम अपनी जनता जनार्दन को ये बता दें आपके माध्यम से, अपने कैमरे के माध्यम से, अपने चैनल के माध्यम से कि अमृतपाल जल्द ही सलाखों से बाहर आ सकते हैं।
आ नहीं सकते, मेरा ख्याल है हर हालत में आएंगे, एक सौ एक परसेंट आएंगे, बहुत शीघ्र आएंगे। और एक एक दिन इसमें मैंने रखता है, एक एक रोज इसमें मैंने रखता है, और बहुत जल्दी ही भाई amritpal singh, शीघ्र ही amritpal singh Punjab की जनता में संगत में होंगे।
एक आखिरी शब्द आपसे जानना चाहूँगा, सवाल है मेरा, क्या कहेंगे लोकतंत्र के इस पर्व को लेकर जो कि आज घोषणा का दिन है, परिणाम का दिन है और लोकतंत्र की जीत हुई है, मानते हैं?
देखिए, लोकतंत्र की बहुत बड़ी विजय हुई है, लोकतंत्र का बहुत बड़ा महत्व है। जो जनता का फतवा होता है वो आखिरी फतवा होता है। डेमोक्रेसी का जो बेसिक और फंडामेंटल जो प्रिंसिपल है वो जनता का फतवा है। तो जनता ने बड़ा जो फतवा दिया है वो ब-, बहुत विशाल मार्जिन से दिया है। ये नहीं है कि कोई कंटेस्ट था, उसमें कोई कंटेस्ट नहीं था। सभी उम्मीदवारों की जो सिक्योरिटी है, जो जमानत है वो जब्त हो गई है और बुरी तरह से वो पराजित हुए हैं। तो जनता ने एक बड़ा फतवा देकर उनकी गिरफ्तारी को नाजायज ठहराया है। इससे दोनों प्रभावित हैं, आम आदमी पार्टी भी और भाजपा भी। जो इसमें पहल करेगा वो लोटों में जो होगा उसमें ठीक माना जाएगा कि इसने जो कानून के मुताबिक सही काम किया है।